में आनंद की अनुभूती द्वयत अवस्ता से ही संभव है। द्वयत का अर्थ होता है जो पांच तत्वों से तनमात्राओं के साथ निर्मित काया। बिना इस शरीड के हुए जया वो किसी भी जोनी का हो और चार खानियों में किसी भी खानी का हो बिना शरीड के रहते वे अनुभूती नहीं हो सकती। क्योंकि परमात्मा को भी उस अनुभूती के लिए शरीड धारन करना पड़ा है। स्वेम प्रमात्मा भी आवतार ले करके उस सुख दुख और आनंद की अनुहूती के लिए इस मिर्ति लोक में आए यही वो सर्वसेष्ट लोक है जहां करम प्रारवध का फल सुनिचीत है और वो एस्परस्ट है परतक्ष है लोकिक्टा में प्रमान है कि करम फल कब होगी जो आप देख करके दूसरे को आह करते हैं लेकिन भोगने वाले को आह और वा से कोई मतलब नहीं होता है क्योंकि अगर किसी कोड को देखा जाए उसे पूछा जाए क्या दर्द होता है तो आपको वो दर्द होता इसलिए पूछ रहे हैं, तो उसको वो दर्द नहीं है, क्योंकि वो तो बिलकुर सुन हो चुका है, समाप तो हो चुका है, वो रहते हुए भी अद्वैत की अवस्था में आ जाता है, अगर बाहर से देखके किसी फल के मिठास के वारे में जानते ह उसको हम ब्रमत तो काते हैं, ब्रमत तो ग्यान काते हैं, तत तो ग्यान काते हैं, ब्रम ग्यान काते हैं, तो बाहर से देखकर के अंदर की अनभूती का मतलब क्या है, यद अंत्रम तद वाहियम, यद वाहियम तद अंत्रम, अथात जो उसकी अंदर है, वही चीज मैं ही सो बहुत उची उचाई की साधना से प्राप्त है उसको हम सरीर से बाहर विदेख किडिया में ब्यक्त कर सकते हैं या मिर्वान पद में भी ब्यक्त किया जा सकता है कि निर्वान गतिक किसे कहते हैं सरीड में रहते हुई सरीड से निकल करके दूसरे सरीड को धारन करना भी बहुत आसान है वो मन के दृड़ का क्योपन निर्वर है अगर मन अगर सुद्रिड हो जाता है कि नहीं मुझे ये चीज प्राप्त करना है अर्थात इसमें प्राप्त होना है तो प्राप्त होता है ये चीज हमारे पवित्र भारत के इतिहासों में सास्तों में ही वर्नित है कि राम और लक्षमन दोनों सरीड से एख़ई सत्ता एख़ई उर्जा होते हुए भी परिवार्तित रूप में त्रेता से द्वापर जुग में राम को लक्षमन अर्थात प्रिस्न और लक्षमन को बड़ा भाई बनने की इक्ष्छा से बलराम बनने की परकिरिया में आना पड़ा तो इसको स्वैक्षिक प्राप्त होना या प्राप्त होना काते है आज अगर मनुस सच्चे सद्गुरु की सरन में जा करके उस मार्ग को पकर लेते हैं जिसकी मंजिल एक ही है और वो है अर्थात जो आप हो वोही मैं हूँ जो मैं हो वही आप है यही है आनन्द का भिष्य और इसको सचीता अनंद घंपरमेश्वर का हीरदे अंगम होना कहते हैं अगर ये वीडियो आपको पसंद आये हो टोलाइस और सब्सक्राइब जरूर करें